Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक बढ़िया से नाश्ते के साथ। बच्चों को बहुत पसंद आएगा ये नाश्ता, ना आपने कभी बनाया होगा ना ही आपने कभी इसे खाया होगा। तो चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये रेसिपी अपने घर पर आसानी से किस तरह से बनाएंगे। देखिए, आलू सभी के घर में ज़्यादातर उबले हुए पड़े होते हैं, तो उबले हुए आलू को मैंने हाथों से ही मैश कर लिया। अब इसमें हम डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च, कटा हुआ प्याज और कटा हुआ हरा धनिया। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है फ्रेंड्स। जब भी आपके बच्चे कहें कि भूख लगी है तो आप इस रेसिपी को बनाकर उनके आगे रख सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने इसमें डाल दिया है नमक यानी कि सॉल्ट, आधा चम्मच मैंने डाला है धनिया पाउडर यानी कि कोरिएंडर पाउडर, थोड़ी सी मैंने लाल मिर्च डाली है आ, क्योंकि मैंने हरी मिर्च भी इसमें ऐड की है। साथ में डाला है मैंने आधा चम्मच आमचूर पाउडर यानी कि ड्राई मैंगो पाउडर, और वन फोर्थ टी स्पून मैंने इसमें काली मिर्च का पाउडर भी ऐड किया है। और देखिए इसमें मैं चिली फ्लेक्स भी ऐड करने वाली हूँ। बच्चे आजकल चटपटा सा खाना बहुत पसंद करते हैं, तो देखिए चिली फ्लेक्स भी इसमें मैंने ऐड कर दिया। अब इन सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है और आलू का इस मिक्सचर को बनाकर तैयार करना है। ये मिक्सचर बहुत ही ज़बरदस्त, मतलब बहुत ही टेस्टी बनता है आगे जब हम इसे बनाने वाले हैं। तो अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसे रखते हैं साइड पर। और अब हम क्या करेंगे, एक स्लरी बनाएंगे यानी कि एक मैदे का पेस्ट बनाएंगे, एक घोल बनाएंगे। तो मैंने वन फोर्थ कप के करीब लिया है मैदा, उसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और ये मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है हल्का सा कलर चेंज करने के लिए। मिक्स करेंगे इसे अच्छी तरह से और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका हम बना लेंगे एक बढ़िया सा बैटर। तो डालते हैं इसमें पानी। तो इसमें लम्स वगैरह बिल्कुल नहीं रहने चाहिए, गुठलियाँ बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए, बिल्कुल एक स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार होना चाहिए फ्रेंड्स, क्योंकि हमें इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है। तो स्टेप बाय स्टेप आप देखते जाइए। पहले हमने एक आलू का मिक्सचर तैयार किया है यानी कि स्टफिंग तैयार की है, उसके बाद हमने ये स्लरी बना ली है। अब अब हम देखिए मैंने मैंने आ, ब्रेड क्रम्स को भी बनाकर तैयार किया है। सिंपल रेसिपी है फ्रेंड्स, इसकी रेसिपी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। मैंने इसे ग्राइंड नहीं किया, इसको मैंने ग्रेटर से ग्रेट नहीं किया, हाथों से ही ये अच्छी तरह से मैश हो गई ब्रेड बहुत अच्छी तरह से। तो मैं इसकी रेसिपी आपको दूंगी। और साथ में मैंने लिया है चीज़, मोजरेला चीज़ छोटे छोटे टुकड़ों में। आ, अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, आलू को हम इस तरह से बॉल बना लेंगे एक, और थोड़ा सा फ्लैट करेंगे हाथों पर। सिंपल रेसिपी है, देख रहे हैं ना आप। और चीज़ इसके सेंटर में रखेंगे और इसे कर देंगे बंद, क्योंकि ये हमारे चीज़ी बॉल बनने वाले हैं जो बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। और इसे इस तरह से बॉल शेप देंगे। और अब हमें क्या करना है, जो हमने स्लरी तैयार की है ना मैदे की, उसमें इसे डिप करेंगे। तो मैं अभी आपको दिखा देती हूँ। तो एक और बना लेती हूँ पहले।
तो आप इसकी शेप जैसी आपको पसंद है बना सकते हैं, चाहे ओवल शेप में बनाएं, चाहे इसे आप हार्ट शेप में बनाएं, चाहे मेरी तरह से बॉल शेप में भी बना सकते हैं, जैसे भी आपको पसंद है आप इसकी शेप दे सकते हैं। और सेंटर में इस तरह से चीज़ रखेंगे काफ़ी सारा, क्योंकि बच्चे जब चीज़ खाते हैं ना, मुंह में उनके चीज़ आता है तो मज़ा ही आ जाता है उनके उन्हें। तो आप इसे घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और जिस तरह से लड्डू बनाते हैं ना, उस तरह से इसे टाइटली हमें बंद करना है, चीज़ बाहर नहीं होना चाहिए, नहीं तो जैसे ही हम इसे फ्राई करेंगे चीज़ आ जाएगा बाहर। तो इस बात का आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए अब मैं इसमें स्लरी में डिप करूँगी इसे, ये मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह से, और इसके ऊपर एक मैदे की कोटिंग आ जाती है। बस अब इसे हम ब्रेड क्रम्स के ऊपर रखेंगे और इस तरह से उसके ऊपर लगाएंगे ब्रेड क्रम्स। अच्छी तरह से इसे एक बार फिर हमें लड्डू की तरह शेप देनी है ताकि ब्रेड क्रम्स भी उसके ऊपर अच्छी तरह से लग जाए। ये देखिए बन गया ना एक बॉल। तो इसे मैं रखती हूँ साइड पर, एक और आपको दिखा देती हूँ। है ना सिंपल सी रेसिपी, ज़्यादा समय भी नहीं लगता और झटपट से बनकर तैयार हो जाता है। आप मतलब कि आलू पहले उबाल कर रख लीजिए, घर पर आलू उबले होंगे तो ये रेसिपी तो फटाफट से बनने वाली है। तो सिंपल सी रेसिपी है लेकिन बहुत धमाकेदार रेसिपी है फ्रेंड्स, ट्राई ज़रूर कीजिए मेरे कहने पर, आपको ये बहुत पसंद आने वाली है। तो इसी तरह फ्रेंड्स मैं सारे बॉल्स बना लूँगी और फिर करते हैं हमें, हम इन्हें फ्राई। तो ऑयल हो चुका है हमारा गरम, बिल्कुल हाई फ्लेम पर मैंने इसे गरम किया और अब मैंने इसकी फ्लेम कर दी है मीडियम। तो मीडियम फ्लेम पर आप इसे फ्राई कीजिएगा। अगर आप हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो ऊपर से फटाफट से कलर आ जाएगा, लेकिन अंदर से चीज़ मेल्ट नहीं होगा। इस बात का ध्यान ज़रूर रखिएगा। और अच्छी तरह से इसे आलू से कवर करना है। अगर आलू कहीं से भी चीज़ अगर बाहर झांक झांकेगा तो चीज़ आ जाएगा बाहर और ऑयल हो जाएगा बिल्कुल ख़राब। इस बात का ध्यान बहुत ज़रूरी रखना है फ्रेंड्स। आलू की कवरिंग चीज़ के अंदर होनी चाहिए, मतलब बाहर होनी चाहिए, चीज़ अंदर होना चाहिए, कहीं से दिखाई नहीं देना चाहिए चीज़। तो इसे अलट पलट करते हुए हमें फ्राई करना है, बिल्कुल हल्के हाथों से अलट पलट करते हुए हम इसे फ्राई करेंगे। इसी तरह मैं सारे बॉल्स फ्राई करने के बाद आपको दिखा देती हूँ। तो लीजिए फ्रेंड्स, सारे बॉल्स हमारे हो गए फ्राई और फटाफट से मैंने इसकी लगा दी है प्लेट। तो देखिए कितनी आसानी से हमारे चीज़ बॉल बनकर हो गए हैं तैयार। एक मैं आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ कि अंदर से चीज़ कैसे मेल्ट हुआ है। अगर आप ज़्यादा चीज़ उसमें मेल्ट मतलब कि भरेंगे तो ज़्यादा चीज़ी हो जाएगा, और मेरी तरह अगर आपने कम भरा है तो इस तरह से आपको दिखाई देगा। तो है ना मज़ेदार रेसिपी, ट्राई ज़रूर कीजिए मेरे कहने पर। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए। अच्छी अच्छी वीडियोज़ मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी दोस्तों।
लाइक का बटन प्रेस करना मत भूलिएगा। तो मैं तो करने वाली हूँ इसे एंजॉय, आप भी ज़रूर बनाएं और मुझे ज़रूर बताएं आपको ये मेरी बढ़िया सी रेसिपी कैसी लगी है। अगर अच्छी लगी है तो फटाफट से सब्सक्राइब कीजिए ना और मेरे चैनल को आगे बढ़ाइएगा। तो फिर मिलती हूँ दोस्तों एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।